हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप KBC NANO, जैसा कि आपने थंबनेल पर देख ही लिया है, KBC NANO के द्वारा बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का बुक आया है। आज के इस क्लास में आप बिहार एक नज़र में देखने वाले हो। अगर आप बिहार की किसी भी जॉब की तैयारी कर रहे हो और अगर बिहार से क्वेश्चन बनकर आता है तो यह टॉपिक आपको ज़रूर कवर कर लेना चाहिए। खास करके सड़सठवीं bpsc के लिए यह बुक अभी लेटेस्ट आपके लिए आया है। सड़सठवीं bpsc आप लोगों में से जो भी लोग दे रहे हैं, इस क्लास को आप ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का यह आपका सेशन होने वाला है। जिन लोगों को कोई भी लगे कि पॉइंट्स नहीं पता है, आप वहाँ पे क्लास को रोक लेंगे, चाहें तो स्क्रीनशॉट लीजिएगा या फिर नोट्स तैयार करिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का यह सेशन होने वाला है। पूरे क्लास को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। देखिए, सबसे पहले समझिए कि प्रदेश का नाम आपको पता है बिहार है। वैदिक युग में नाम क्या था? प्राच्य या फिर पूर्व प्रदेश के नाम से इसे जाना गया था। मौर्य एवं गुप्त काल में मगध नाम रखा गया था। ठीक है, प्रदेश का जो नामकरण है समझिएगा, 12वीं शताब्दी के अंत में तुर्कों ने उदंतपुरी को जीतकर इसे अपना केंद्र बना लिया था। इस क्षेत्र में बौद्ध विहारों की बहुलता, मतलब काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से इस क्षेत्र को विहारों का प्रदेश कहा जाने लगा था, जो कि कालांतर में बिहार के नाम से प्रचलित हो गया। ठीक है, स्थापना समझेंगे, 1 अप्रैल 1912 को स्थापना हुआ था। ठीक है, बिहार उड़ीसा सहित बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ था। स्थापना दिवस बिहार का 22 मार्च को हर वर्ष मनाया जाता है। पहला विभाजन बिहार का जो है 1936 में उड़ीसा को अलग प्रांत बना दिया गया। दूसरा जो विभाजन हुआ है यह आपका 15 नवंबर 2000 ईस्वी में हुआ है। इसमें क्या हुआ था, झारखंड राज्य को अलग कर दिया गया। बिहार की राजधानी पटना है। स्थापना जिसके कि 1541 ईस्वी में माना जाता है। ठीक है, पटना का अगर संस्थापक पूछता है तो शेर शाह सूरी ने किए थे और ये सूर्यवंश के रहे थे। 1540 से 45 तक इनका समय रहा था। पटना का प्राचीन नाम क्या है? पाटलिपुत्र है। स्थापना पूछेगा 461 ईसा पूर्व में इसकी स्थापना हो चुकी थी। पाटलिपुत्र का संस्थापक का नाम उदयन या फिर उदयन के नाम से आप जानते हो, जो कि किस वंश का पूछेगा तो हर्यक वंश का आपको बता देना है। चलिए, यहाँ पे आप अगर आपको ये पता हो तो ठीक है, नहीं तो आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पे रख लीजिएगा। भौगोलिक भौगोलिक जो स्थिति है यहाँ से क्वेश्चन बनकर आता है, इसे आप ध्यान रख लेंगे। ठीक है, आइए नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। राज्य की आकृति कैसा है? आयताकार है। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का संपूर्ण भूभाग स्थित है कहाँ पर? तो उत्तरी गोलार्ध में है, ध्यान रखेंगे।
अगर भौगोलिक सीमाएं पूछता है तो उत्तर में नेपाल, ध्यान रखिएगा बिहार के उत्तर में कौन सा नेपाल है, पूर्व में पश्चिम बंगाल है, पश्चिम में उत्तर प्रदेश है और बिहार के दक्षिण वाले साइड में नया जो राज्य आपका बना है कौन सा, झारखंड राज्य है। राज्य की यानी कि बिहार की जो राज्य है इससे सीमा लगने वाले तीन राज्य की संख्या कौन कौन सी, कौन कौन सी संख्या है तो पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और झारखंड है। सीमावर्ती देश बिहार का नेपाल है जो बिहार से टच होता है। अगर उत्तर से दक्षिण की लंबाई पूछता है 345 किलोमीटर आपको बताना है उत्तर से दक्षिण की लंबाई। पूर्व से पश्चिम की अगर चौड़ाई पूछेगा चार सौ तिरासी किलोमीटर बताना है। समुद्र तल से औसत ऊंचाई है मीटर में है 53 यानी कि तिरपन मीटर और फीट में पूछेगा एक सौ तिहत्तर फीट आपको ध्यान रखना है। प्राकृतिक विभाजन को समझ लीजिए। प्राकृतिक रूप से बिहार को तीन इकाइयों में बांटा गया है। शिवालिक श्रेणी का तराई क्षेत्र, उत्तरी गंगा का मैदान और दक्षिणी गंगा का मैदान, तीन क्षेत्र में प्राकृतिक रूप से इसे बांटा गया है। जलवायु कैसी है बिहार की, तो बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी हवाएं बिहार में पर्याप्त वर्षा कर देती है। बिहार की जलवायु सम उपोष्ण प्रकार की है। सर्वाधिक तापमान आपको पता ही होगा कि गया का जो है सबसे ज़्यादा तापमान रहता है 40 से 45 डिग्री के आसपास, क्योंकि गया जो है ना इसे समझेंगे बालू वाले जगह पे स्थित है और आपको पता होना चाहिए कि अगर बालू वाले स्थित, बालू में धूप का जो हीट है काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर मतलब वो पैदा करता है। सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है तो आपको पता है किशनगंज में सर्वाधिक वर्षा होती है। बिहार के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में है आपका ये किशनगंज। राज्य में अगर एवरेज पूछेगा वर्षा कितना, नौ सौ सतासी दशमलव दो मिलीमीटर होता है बिहार राज्य में औसतन वर्षा। बिहार में वन क्षेत्र पूछता है सात हज़ार तीन सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर बिहार में वन क्षेत्र है। बिहार में वन क्षेत्र का परसेंट अगर पूछता है सात दशमलव आठ चार परसेंट बिहार में वन क्षेत्र का परसेंटेज है। बिहार के भौगोलिक क्षेत्रफल में वृक्षादन की स्थिति पूछेगा दो दशमलव चार नौ परसेंट यानी कि दो हज़ार तीन सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर है। बिहार का सर्वाधिक वन वाला जिला कैमूर आपको ध्यान रखना है। बिहार का सर्वाधिक वन वाला अगर जिला पूछेगा कैमूर है, जिसमें कि टोटल एक हज़ार इक्यावन वर्ग किलोमीटर में वन है, ठीक है, और परसेंट में इकतीस दशमलव पाँच छः परसेंट अकेले कहाँ पर, तो कैमूर में वन है, ठीक है। बिहार का न्यूनतम वन वाला जिला जो है, पहले आपको ध्यान आ रहा होगा जहानाबाद, आप बहुत बार याद कर चुके होंगे, बट आप इस, आपको ना ये चेंज कर लेना है माइंड में, ठीक है। शेखपुरा आपको ध्यान रखना है, एक दशमलव एक नौ वर्ग किलोमीटर हो जाएगा राइट आंसर, जो कि आपका जीरो दशमलव एक सात परसेंट है।
बिहार के जो प्रमुख अभ्यारण्य हैं इसे आप याद कर लेंगे, जिसमें कि देखिए वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य पश्चिमी चंपारण में है, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य गया में है, परमान डॉल्फिन अभ्यारण्य अररिया में है, कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य बेगूसराय में, गोगाबिल अभ्यारण्य कटिहार, कुशेश्वर अभ्यारण्य दरभंगा में और भीम बांध अभ्यारण्य मुंगेर में है। इन सबको आप जरूर याद कर लेंगे, स्क्रीनशॉट इसका चाहें तो लेकर रख लीजिएगा। आइए बिहार की प्रमुख नदियां को देखिए। बिहार में प्रमुख जो नदी है वो है गंगा, कोसी, बागमती, सोन, पुनपुन, फल्गु, गंडक, घाघरा, कर्मनाशा, ये सारे हैं। बिहार में गंगा नदी का प्रवेश, बिहार में गंगा नदी का प्रवेश बक्सर यानी कि चौसा में होता है। बिहार की प्रमुख खाद्यान्न में आपका चावल हो जाएगा, ठीक है। प्रमुख खाद्यान्न फसल अगर पूछता है धान, गेहूं, मक्का, जौ होता है। प्रमुख प्रमुख जो आपका नकदी फसल है वो गन्ना, तंबाकू, आलू, पटसन, ये सारे हैं। राज्य का प्रमुख औद्योगिक शहर आपसे पूछेगा तो आपको बेगूसराय बताना है। बिहार में प्रमुख उद्योग कौन कौन से हैं? सूती वस्त्र है, जूट है, इंजीनियरिंग आपका हो जाएगा, लकड़ी है, चीनी है, उर्वरक है, तेल शोधन है, कांच, चमड़ा, ये सारे बिहार के प्रमुख उद्योग हैं। आइए बिहार के प्रमुख जो खनिज हैं इनके बारे में समझेंगे। देखिए सोना मुंगेर का जो करमटिया क्षेत्र है, यहाँ से, यहाँ पे आप याद जरूर इस पॉइंट को कर लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बन के आपके प्रैक्टिस शीट में भी आपने देखा होगा, यहाँ से सवाल आपका रहता है। सोना जो है मुंगेर यानी कि करमटिया क्षेत्र से, टीन जो है गया से, लिथियम हो जाएगा आपका गया से, चीनी मिट्टी मुंगेर से, अभ्रक के लिए आप गया, मुंगेर, भागलपुर इन तीनों जगह से मिलता है, ठीक है। गंधक के लिए ध्यान रखेंगे कैमूर पहाड़ियाँ, डोलोमाइट आपका भोजपुर से और कोयला जो है भागलपुर से, ये सारे खनिज मिलते हैं, ठीक है। देखिए टोटल बिहार में अगर पूछेगा चीनी मिल की संख्या बताइए तो 28 चीनी मिल है, जिसमें से कि 11 अभी काम कर रहा है। बिहार के प्रमुख जनजातियाँ संथाल, उरांव, मुंडा और रजवार हैं। राज्य का सर्वाधिक ऊंचा अगर शिखर पूछेगा, सोमेश्वर जो पहाड़ी है ये सबसे ऊंचा शिखर है जो कि आपका 875 मीटर है। राज्य में जो सिंचित क्षेत्र है वो टोटल कितना, बहत्तर दशमलव जीरो सात लाख हेक्टेयर क्षेत्र है जो सिंचित क्षेत्र है बिहार में। अगर सड़कों की कुल लंबाई समझेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिएगा अच्छे से, अगर आपको डेटा पता हो अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ पे आप क्लास को चाहें तो एक दो बार आगे पीछे करके देख सकते हैं, या नहीं तो इसे नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कंफ्यूज यहाँ पे बहुत लोग करते हैं। बिहार में सड़कों की कुल लंबाई है दो लाख नौ हज़ार पाँच सौ उनसठ, ध्यान रखेंगे दो लाख आपका हो जाएगा नौ हज़ार, माफ़ कीजिएगा पाँच सौ उनसठ आपको बोला गया था, पाँच सौ उनचास है, ठीक है, पाँच सौ उनचास आपको ध्यान रखना है। इसमें पक्की सड़क की कुल लंबाई आप देख लीजिए एक लाख सत्रह हज़ार सात पाँच सौ जो तिहत्तर है ना, ये कैसा है तो पक्की सड़क है, ठीक है।
बिहार में सड़कों की कुल लंबाई आप यहाँ पे देख लेंगे। फिर आपका पक, अगर जो पक्की सड़क है इसकी लंबाई एक लाख सत्रह हज़ार है। और राज्य में अगर आपसे पूछता है ना राष्ट्रीय राजमार्ग, तो देखिए राज्य में टोटल पाँच हज़ार तीन सौ अंठावन किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है, चार हज़ार तीन सौ ग्यारह प्रांतीय राजमार्ग, तेरह हज़ार देखिए तेरह हज़ार चार सौ अंठानवे किलोमीटर मुख्य जिला पथ है। और पक्की ग्रामीण सड़क अगर पूछेगा तो बिरानवे हज़ार दो सौ चार किलोमीटर है। इस डेटा को ध्यान रख लीजिएगा। बिहार के कुल सड़क लंबाई में राष्ट्रीय राजमार्ग एवं प्रांतीय राजमार्ग का हिस्सा, तो राष्ट्रीय राजमार्ग का हिस्सा चार दशमलव चार परसेंट है और प्रांतीय अगर राजमार्ग का पूछेगा दो दशमलव एक परसेंट है। बिहार का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग N H seven twenty seven E W आपका यानी कि चार सौ अठा ये सतासी किलोमीटर है, ध्यान रखेंगे। बिहार का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग पूछेगा सात सौ सत्ताईस ए हो जाएगा, जो कि मात्र चार दशमलव पाँच किलोमीटर का है। राज्य में यातायात एवं परिवहन साधन किस किस तरह का, रेल सुविधा है, सड़क भी है, वायुयान भी है, जलमार्ग भी है। बाढ़ प्रभावित अगर क्षेत्र पूछता है ना तो अड़सठ दशमलव आठ जीरो लाख हेक्टेयर एरिया बिहार का बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। अस्थायी चारागाह जो है आपका पंद्रह दशमलव जीरो आठ। भारत के कुल क्षेत्रफल का हिस्सा कितना, दो दशमलव आठ छः परसेंट है बिहार के पास। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का जो स्थान है, भारत के राज्यों में ना बारहवां स्थान है और केंद्र शासित प्रदेश के साथ अगर पूछेगा तो तेरहवां स्थान है। बिहार का क्षेत्रफल चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। ग्रामीण क्षेत्रफल समझ लीजिएगा इसमें से आपका बिरानवे हज़ार तीन सौ अंठावन दशमलव चार जीरो वर्ग किलोमीटर है। नगरीय क्षेत्रफल कितना है तो एक हज़ार आठ सौ चार दशमलव छः वर्ग किलोमीटर आपका हो जाएगा। सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से पश्चिमी चंपारण और सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से शिवहर है। शिवहर बस तीन सौ उनचास वर्ग किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है, जबकि पश्चिमी चंपारण पाँच हज़ार दो सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है। धार्मिक, सांस्कृतिक, पर्यटन स्थल देखिए, जैसे मैं ये गया, पटना, नालंदा, राजगीर, वैशाली, मनेर, बिहार शरीफ, पावापुरी, ये सारे पर्यटन केंद्र है। धार्मिक केंद्र के रूप में सेम आपका हो जाएगा, थोड़ा सा पटना साहिब एक्स्ट्रा इसमें आपको दिख जाएगा। पर्व त्यौहार आप जानते हो ये सारे होते हैं। यहाँ से पर्व त्यौहार ऐसा नहीं है कि पूछेगा कि ये पर्व होता है कि नहीं, बिहार में सारे पर्व मनाए जाते हैं, इसे समझ लीजिए। अब देखिए प्रमुख धर्म जो है ना, हिंदू आपका 82.69%, मुस्लिम 16.87%, ईसाई हो जाएगा जीरो दशमलव एक दो परसेंट, सिख हो जाएगा देख लीजिए डेटा, ठीक है, बौद्ध, जैन और अन्य के बारे में आप यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है। चलिए प्रमुख धर्म के बाद आइए अब बिहार का राजकीय पशु, माफ़ कीजिएगा, राजकीय जो चिन्ह है बोधि वृक्ष पीपल हो जाएगा। राजकीय पशु बैल, राजकीय पक्षी गोरैया, राजकीय राजकीय जो गेंदा है फूल है। राजकीय अगर प्रतीक चिन्ह पूछेगा स्वास्तिक के बीच में बोधि वृक्ष बना हुआ है। राजकीय मछली अगर पूछेगा देसी मांगुर मछली बिहार का राजकीय मछली है, ठीक है। चलिए अब राज्य व्यवस्था देखिए। राज्य की विधायिका है द्विसदनीय, विधानसभा सदस्य की संख्या 243। ध्यान दीजिएगा विधानसभा में ना एससी के एससी के लिए 38 और एसटी के लिए दो सीट आरक्षित है। विधान परिषद का जो संख्या है 75 है। लोकसभा का संख्या कितना है तो चालीस हो जाएगा लोकसभा की संख्या है बिहार में। लोकसभा में अनुसूचित जाति की अगर आरक्षित सीट पूछेगा छः। राज्यसभा में बिहार का कितने लोग बिहार के सदस्य जो है मनोनीत होते हैं तो चुने जाते हैं, मतलब सोलह सीट बिहार का रहता है। जिलों की संख्या अड़तीस जिला है बिहार में और अड़तीसवां जिला बना था अरवल। राज्य में प्रमंडल है टोटल नौ, जिसमें कि पटना, मगध, सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, भागलपुर और मुंगेर शामिल है। बिहार में अनुमंडल है टोटल 101, प्रखंड की संख्या है 534, ग्राम पंचायत है 8386 ग्राम पंचायत बिहार में है। राज्य में राजस्व ग्रामों की संख्या पैंतालीस हज़ार एक सौ तीन, जिला परिषद है अड़तीस, नगर पंचायत छियासी, नगर परिषद उनचास, नगर निगम बिहार में है बारह, शहरों की संख्या टोटल एक सौ निन्यानवे। बिहार में टोटल आठ सौ जो तिरपन है ना, ये पुलिस स्टेशन है। बिहार का उच्च न्यायालय है कौन सा? पटना हाईकोर्ट, जिसकी स्थापना 1916 में हुआ था, 1916 में। पटना उच्च न्यायालय का प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम आपको ध्यान रखना है सर एडमंड। ऐसे आप चैम्पस चामियार नाम ध्यान रखेंगे, चैम्पस चमीर आप ध्यान रखेंगे, काम चलेगा, ठीक है। राजभाषा कौन सा? पहला आपका हिंदी है और दूसरा उर्दू को भी मान्यता दिया गया है बिहार में। प्रमुख भाषा कौन कौन सा? मैथिली, भोजपुरी, मगही, वज्जिका और अंगिका है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में हिंदी, उर्दू, मैथिली इन भाषाओं को शामिल किया जा चुका है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट आप देखिए, बिहार की जो जनसंख्या है इसे आप समझ लेंगे थोड़ा सा कैसे कैसे क्या है नहीं है। सबसे पहले देखिए कुल जनसंख्या आपसे पूछेगा तो आपको बताना है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन है। इसमें से महिला का आप देख लीजिएगा चार लाख, माफ कीजिएगा, चार करोड़ अंठानवे लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पंचानवे है। पुरुष की जनसंख्या है पाँच करोड़ बयालीस लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ सत्तावन। सर्वाधिक जनसंख्या वाले प्रथम चार जिलों का अवरोही क्रम कौन कौन सा है? सबसे पहले पटना, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर और मधुबनी हो जाएगा। बिहार का दशकीय जनसंख्या वृद्धि कितना है? पच्चीस दशमलव चार परसेंट हो जाएगा।
सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि कहाँ पर हुआ? मधेपुरा में हुआ है। कितना? इकतीस दशमलव एक दो परसेंट। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाला जिला हो जाएगा गोपालगंज 19.2 परसेंट। राज्य की साक्षरता दर हो जाएगा इकसठ दशमलव आठ परसेंट। पुरुष साक्षरता इसमें, पुरुष इसमें इकहत्तर परसेंट और महिला बस इक्यावन परसेंट साक्षर है, ठीक है। साक्षरता की दृष्टि से राज्य का स्थान हो जाएगा छत्तीसवां। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला पूछेगा रोहतास। रोहतास में टोटल तिहत्तर दशमलव तीन सात परसेंट साक्षर लोग हैं। सबसे कम अगर पूछेगा पूर्णिया में, जो कि आपका बस इक्यावन दशमलव आठ परसेंट है। बिहार का जनसंख्या घनत्व ग्यारह सौ छः है, जो कि राज्यों में प्रथम नंबर पे है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले प्रथम चार जिलों का अवरोही क्रम समझिए, शिवहर, पटना, दरभंगा और वैशाली हो जाएगा राइट आंसर। बिहार का लिंगानुपात है नौ सौ अठारह। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला पूछेगा तो गोपालगंज हो जाएगा आपका, जो कि यहाँ पे एक हज़ार अट्ठाईस लिंगानुपात है। सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला अगर पूछेगा तो मुंगेर हो जाएगा, जहाँ पे आठ सौ छिहत्तर बस लिंगानुपात है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला जो है वो शिवहर है, अठारह सौ अस्सी है। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कैमूर हो जाएगा, जहाँ बस चार सौ अठासी लोग, मतलब समझिए कि एक किलोमीटर के रेडियस में रहते हैं। बिहार में नगरीकृत जनसंख्या का परसेंट ग्यारह दशमलव तीन परसेंट है। बिहार में ग्रामीण जनसंख्या का परसेंट अठासी दशमलव सात परसेंट, ध्यान दीजिएगा, बिहार में ग्रामीण जनसंख्या अठासी दशमलव सात परसेंट लोग हैं। बिहार का प्रजनन दर हो जाएगा तीन दशमलव दो प्रति महिला। बाल मृत्यु दर हो जाएगा नौ मृत्यु होता है प्रति हजार में। शिशु का मृत्यु दर पूछेगा तो पैंतीस बच्चे की मृत्यु होती है, शिशु की मृत्यु होती है एक हजार में। ग्रामीण में अगर पूछेगा कि शिशु का मृत्यु दर बताइए तो छत्तीस है आपका प्रति हजार, और नगरीय शिशु मृत्यु दर है इकतीस प्रति हजार। जीवन प्रत्याशा मतलब जीवन जीने का जो एवरेज एज है ना बिहार के लोगों का, तो वो सिक्सटी एट पॉइंट नाइन यानी कि अड़सठ दशमलव नौ वर्ष माना गया है, डेटा के हिसाब से है। चलिए अब समझिएगा कि भारत रत्न, भारत रत्न जो है प्राप्त करने वाले जो आपके बिहार के लोग हैं उनके बारे में समझिए। सबसे पहले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को वर्ष उन्नीस सौ बासठ में, डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब को उन्नीस सौ तिरसठ में, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को नाइनटीन नाइन्टी टू में, जे आर डी टाटा को उन्नीस सौ भी, इन दोनों का भी बिरानवे में ही मिला था एक साथ। जयप्रकाश नारायण को दिया जा चुका है वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में, और बिस्मिल्लाह खां इनको मिल चुका है दो हज़ार एक में। चलिए अगर आपको पता हो तो आप बताइए बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस चीज़ से है, मतलब क्यों इनको मिला है, किस चीज़ की वजह से मिला है, क्या करते थे वो, क्रिकेटर थे, क्या थे, ये बताना है आपको। जवाब पता हो तो कमेंट आप ज़रूर करिएगा, बिस्मिल्लाह खां क्या थे।
भारत का प्रथम गणितज्ञ आर्यभट्ट थे। भारत का प्रथम राष्ट्रपति, ये समझेंगे यहाँ पे एक बात आप देखिए, बिहार यानी कि भारत में प्रथम, बिहार के लोग भारत में अगर प्रथम किसी चीज़ में रहे हैं तो उसके बारे में आपको बताया जा रहा है। भारत का प्रथम गणितज्ञ कौन थे? आर्यभट्ट, बिहार के। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब, बिहार के। भारत की प्रथम महिला जो कि दलित महिला कहिए या फिर दलित महिला कहिए जो लोकसभा के अध्यक्ष रही हैं, मीरा कुमार। संविधान सभा के प्रथम अ नहीं, यहाँ पे तो अस्थायी है ना, अस्थायी अध्यक्ष तो आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और संविधान सभा के अस्थायी आप जानते हो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। चलिए बताइए, भारत का जो है ना प्रथम खादी मॉल कहाँ पर है? पटना में है। भारत का सबसे बड़ा पशु मेला सोनपुर में लगता है। महात्मा गांधी का प्रथम सत्याग्रह कहाँ हुआ था? चंपारण में, बिहार में 1917 में। यहाँ पे आप बताइए नंबर यहाँ पे कि महात्मा गांधी को बिहार में किसने आमंत्रित किया था? बहुत ही ज़्यादा इजी सवाल है, जवाब आपको पता हो तो कमेंट करिएगा। चंपारण सत्याग्रह के लिए कौन थे व्यक्ति जिन्होंने कि महात्मा गांधी को कहे थे कि आप बिहार चंपारण आइए। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का जो पहला अधिवेशन है पटना में हुआ था, कहाँ पर? उन्नीस सौ मतलब उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। 6000 हॉर्स पावर रेलवे डीजल जो इंजन है, नाम है गजराज, निर्मित करने वाला डीजल रेल इंजन कारखाना कौन सा? मढ़ौरा है जो कि सारण में। बीएसएनएल मोबाइल सेवा प्रारंभ करने वाला पहला राज्य देखिए बिहार ही है। पंचायत चुनाव में महिलाओं को 50% आरक्षण देने वाला राज्य कौन सा? बिहार है। आपको ध्यान है, एक दो दिन पहले ही आपको सेट में बताया जा चुका था। बताइए तो अगर जवाब पता हो तो कि पंचायत चुनाव में महिलाओं को 50% का आरक्षण कब दिया गया था सबसे पहली बार? तो अगर आपको ध्यान हो तो वर्ष 2006 में दिया गया था, ठीक है। सबसे लंबा स्टील ब्रिज वाला सड़क पुल गांधी सेतु का है जो कि 5.6 किलोमीटर लंबा है। भारत में पहली जनहित जो याचिका है जिसे आप पीआईएल कहते हैं, यह दायर हुआ था 1979 में, किसके द्वारा? तो हुसैनारा खातून बनाम के द्वारा हुआ था, बिहार सरकार के खिलाफ हुआ था। मतलब बिहार सरकार बनाम आप कहिए कि हुसैनारा हुसैनारा खातून बनाम रहा था, खातून खातून रहा था, ठीक है। देश रत्न का खिताब हासिल करने वाले एकमात्र व्यक्ति हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चलिए अब देखिए बिहार में प्रथम क्या क्या है। पहला गणराज्य वज्जी संघ है जो कि वैशाली में था। दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाला प्रथम बिहारी शासक शेरशाह सूरी था। प्राचीन बिहार का प्रथम विश्वविद्यालय आप जानते हो नालंदा विश्वविद्यालय था। आधुनिक बिहार का प्रथम विश्वविद्यालय पटना विश्वविद्यालय 1917 में इसकी स्थापना हुई थी। बिहार के प्रथम राज्यपाल जयराम दास दौलतराम, प्रथम मुस्लिम राज्यपाल डॉक्टर जाकिर हुसैन, प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह, प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री अब जो अब्दुल गफूर हैं ये थे। प्रथम महिला मुख्यमंत्री राबड़ी देवी रही हैं। प्रथम दलित मुख्यमंत्री भोला पासवान शास्त्री, प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री महामाया प्रसाद सिन्हा, प्रथम विधानसभा अध्यक्ष राम दयालु सिंह हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है।
बिहार विधानसभा के प्रथम महिला सभापति सुश्री राजेश्वरी सरोज दास। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने वाली पहली जो महिला रही है ये नाम आप सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने वाला व्यक्ति सबसे पहले आपको ध्यान रखना है भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा। और प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री अगर पूछेगा तो रेणु देवी, जो कि कुछ ही टाइम के लिए बनी थी अभी कहिए कि फिर वे हट चुकी हैं अभी। बिहार का प्रथम एलिवेटेड रोड एम्स वाला जो एम्स पटना से दिखा है, जो कि बारह दशमलव चार सात किलोमीटर, ये क्या है, लंबी है, ठीक है। चलिए अब देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम बिहारवासी का नाम बताइए तो डॉक्टर रामधारी सिंह दिनकर थे, जिनकी कृति उर्वशी थी, इनके लिए उनको मिला था। प्रथम बिहारवासी उप प्रधानमंत्री पूछेगा डॉक्टर जगजीवन राम। बिहार का प्रथम नगर पालिका कौन सा? आरा नगर पालिका अठारह सौ पैंसठ में इसकी स्थापना की गई थी। प्रथम खुला विश्वविद्यालय नालंदा खुला विश्वविद्यालय पटना। बिहार का प्रथम तेल शोधक कारखाना कौन सा? तो बर-, बरौनी है। बिहार की प्रथम सिंचाई परियोजना सोन परियोजना हो जाएगा राइट आंसर। बिहार का प्रथम विज्ञान केंद्र तो श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र जो कि पटना में है। बिहार का प्रथम दूरदर्शन केंद्र मुजफ्फरपुर 1978 में स्थापना इसकी की गई थी। बिहार में स्थापित होने वाला पहला बैंक इलाहाबाद, इलाहाबाद बैंक हो जाएगा। बिहार में सर्वाधिक जो स्वर्ण क्षेत्र है वो कौन सा है? तो करमटिया गांव मुंगेर, अभी आपको बताया भी गया था। बिहार का कोयला क्षेत्र मंदार गांव भागलपुर। पहला भोजपुरी फिल्म बिहार की हे गंगा मैया तोहरे पियरी चढ़ेबो, ध्यान रखेंगे प्रथम भोजपुरी फिल्म रही है ये। प्रथम मैथिली फिल्म का नाम ध्यान रखिएगा कन्यादान। प्रथम हिंदी फिल्म कल हमारा है। प्रथम महाकवि विद्यापति। प्रथम हिंदी साप्ताहिक पत्र बिहार बंधु जो कि अठारह सौ पचहत्तर में चालू किया गया था। प्रथम हिंदी दैनिक पत्र सर्वहितैषी जो कि अठारह सौ बत्तीस में स्टार्ट किया गया था। पहला अंग्रेजी दैनिक पत्र बिहार का बताया जा रहा है, ध्यान रखेंगे सर्च लाइट रहा था। बिहार में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, बिहार की यात्रा करने वाला प्रथम अंग्रेज रॉल्फ फिच हो जाएगा। प्रथम सिख गुरु यात्री कौन थे? गुरु नानक साहब थे। बिहार का प्रथम सामुदायिक पक्षी अभ्यारण्य कौन सा? कटिहार का है। बिहार का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र कहाँ पर? तो भागलपुर में है। अब बिहार को देखिए विश्व में प्रथम प्रथम गणराज्य वज्जी संघ वैशाली, प्रथम आवासीय विश्वविद्यालय नालंदा, प्रथम वैभवशाली नगर पाटलिपुत्र, प्रथम गणितज्ञ आर्यभट्ट। बौद्ध धर्म के प्रतक जो प्रवर्तक थे कौन थे? गौतम बुद्ध थे बिहार से। बिहार का जो है ना विश्व का प्रथम योग विश्वविद्यालय बना कौन सा? मुंगेर का। विश्व का प्रथम मुगल सम्राट जिसने अस्त्र शस्त्र को त्याग कर दिया था सम्राट अशोक, आप जानते हो। विश्व में प्रथम जैन संगीति हुई थी कहाँ पर? पाटलिपुत्र में। विश्व का सबसे बड़ा अस्पताल पीएमसीएच पटना निर्माणाधीन है अभी। विश्व में प्रथम बौद्ध संगीति राजगिरी में हुआ था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को देखिए।
प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम समझ लेंगे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न और आजाद शत्रु के नाम से, जयप्रकाश नारायण को लोकनायक जयप्रकाश नारायण के नाम से आप जानते हो। बाबूजी बाबू कौन थे? वीर कुंवर सिंह रहे थे। बिहार केसरी डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को, बाबा नागार्जुन को, बाबूजी तो ये जगजीवन राम को कहा गया था। राष्ट्रकवि कौन है जानते हो आप? तो रामधारी सिंह दिनकर है। Justice of peace Janardan Prasad Singh हो जाएगा। विभा बिहार जो विभूति है ये डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिन्हा को कहा जाता है। बिहार में बिहार से जो संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है थोड़ा सा इसको समझ लेंगे। देखिए, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय है नालंदा। प्रथम गंगा डॉल्फिन संरक्षण केंद्र विक्रमशिला भागलपुर हो जाएगा। प्रथम विधि यानी कि जिसे आप लॉ कहते हैं, लॉ यूनिवर्सिटी चाणक्य राष्ट्रीय लॉ यूनिवर्सिटी हो जाएगा पटना। प्रथम तकनीकी विश्वविद्यालय आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय मीठापुर पटना है ये, ये जो है आपका राइट आंसर है ना। बिहार का प्रथम भारतीय प्रौद्योगिकी जो है संस्थान यानी कि आईआईटी बिहटा पटना हो जाएगा बिहार का पहला। बिहार का पहला राष्ट्रीय मेडिकल संस्थान कौन सा? एम्स आपका राइट आंसर। बिहार का प्रथम भारतीय प्रबंधन संस्थान आपका हो जाएगा गया। बिहार का प्रथम भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान आपका भागलपुर राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को देखिए। बिहार का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बोध गया अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, ध्यान रखेंगे। बिहार का प्रथम टेक्सटाइल एवं हैंडलूम पार्क हो जाएगा भागलपुर में है, जो कि निर्माणाधीन है। बिहार का प्रथम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी कहाँ पर पार्क है? तो पटना में है। राज्य का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि 1342 वर्ग किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। आज का यह आपका लास्ट पॉइंट है। देखिए, बिहार के टोटल 8 जिले हैं जिनका उनका जो मुख्यालय है उनके नाम से अलग नाम है, तो समझिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पश्चिमी चंपारण का जो मुख्यालय है, जिला का मुख्यालय ये हो जाएगा बेतिया में। पूर्वी चंपारण का मोतिहारी, सारण का छपरा, वैशाली का हाजीपुर, नालंदा का बिहार शरीफ, रोहतास का सासाराम, कैमूर का आपका भभुआ और भोजपुर का आपका हो जाएगा राइट आंसर क्या? आरा हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, तो फ्रेंड्स अभी आपने बिहार स्पेशल क्लास देखा, बिहार एक नज़र में एक दृष्टि में देखा। ठीक है, आशा करता हूँ कि आपके एग्जाम के लिए आज का यह क्लास आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको पहले से इस टॉपिक पे कमांड था तो आपके लिए एक अच्छा सा रिवीजन हो गया। अगर आपको पहले से कमांड नहीं था तो आप समझ लेंगे कि आज का क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसे आप चाहें तो एक से दो बार आप ज़रूर और देख लीजिए अगर पहले से कमांड नहीं है तो। यकीन मानिए आपका यहाँ पे बिहार एक नज़र में कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही जल्द बिहार स्पेशल से सेम बुक से आपको KBC NANO से मिल जाएगा। अगर आपको क्लास अच्छा लगा होगा तो अब आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। 67वीं bpsc की आप अगर तैयारी कर रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो आप कर लीजिए और प्ले लिस्ट में आकर चेक कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप में से कोई बिहार एसएससी यानी कि बिहार सचिवालय ग्रेजुएशन लेवल का फॉर्म भरा है तो आप एक बार प्ले लिस्ट में आकर चेक करिएगा, आपके लिए ढेर सारा क्लास अवेलेबल है।
चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द एक और नए क्लास के साथ।